ओम नमाशिवाये आश्विन माश क्रिश्न पक्ष रवी बार पंचमीत इथी सुबह साथ बजे तक लगी रहेगी तत्पस्चात सश्ठी इथी प्रारंब हो जाएगी चंद्रमा रोहडी नक्षत्र में दिन भर चलते रहेंगे जिसके नक्षत्र स्वामी चंद्र देव हैं आज के जन्मे जातक सुंदर पवित्र हिर्दय वाले प्रिय वचन बोलने वाले धनवान मेधावी धर्म कर्म में कुशल होते हैं ऐसे जातक दूसरे की कमियों को जानने वाले प्राकृतिक सुंदर के प्रेमी संगीत नाटक तथा कला में रूची रखने वाले सारवजनिक उत्समों में शामिल होने वाले सामाजिक प्रतिष्ठा एवं सम्मान पाने के इच्छुक इमानदार तथा उच्च अभिलासी हो आज भी चंदर्मा पर केतु की पंचम दृष्ठी कायम रहेगी मगर आज चंदर्मा उच्च के होते हुए स्वयम के नक्षतर में भी हैं जिससे प्रवल आत्मिश्वास बना रहेगा उत्साह में वृध्धियोगी रुके हुए काम संपन्न होंगे प्रतियोगी भावना बिक्सित होगी आर्थिक लाव में सहयोग मिलेगा और पूरे दिन आत्मिश्वास बना रहेगा मगर कुछ राशियों के लिए मानसिक दगरता हर काम करने के प्रति जल्दवाजी और मन मेनकार आत्मक विचारों का पैदा होना संभावित है मेश राशी वाले जात्कों के लिए उचे के चंदरमा दूसरे घर में बैठे हैं धनलाव की इस्तिती मन मुताविक बनी रहेगी और आर्थिक सहयोग कायम रहेगा वाणी की सौमिता और वाग पटुता में व्रिध्धियोगी मानसिक सुगून और माता के स्वास संबंधी मामलों में सुधार का संकेत मिलता है आपकी सक्रियता और प्रबल उत्सा की प्रवृत्ती हर काम में सफलता दिलाएगी हाला कि कुछ कामों में अनावस्यक रुकावट या विवाद की संभावना भी बनती है मगर अधिकारियों के सहयोग और दिठचा सक्ती से आप उसका समाधान निकलने में सफल रहेंगे साजेदारी के प्रस्ताव लावदायक रहेंगे और नई कारियोजनाओं का विश्तार होगा विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्धोगा और वयवाहे की योजनाएं फलिभूत होंगी ब्रिश राशी के राश्य स्वामी सुक्र स्वरासिस्त होकर सस्टम भाव में ब्रिहस्पती के साथ बैठे हैं स्वास्त संबंधी मामलों में उर्जावान महसूस करेंगे और आठिक वक्ष मजबूत रहेगा कारे छेतर में अपनी वर्जा का भरपूर इस्तेमाल जारी रहेगा मगर कुछ मामलों में मन का अंतरदंद बना रहेगा हाला कि अधिकतर मामलों में आपको सफलता भी मिलेगी कुछ रुके हुए काम संपन्ध होंगे और व्यावसाय संबंधी प्रतियोगी भावना विक्सित होगी जो की कारे छेतर के विकास में सहायक होगा संतान संबंधी आत्मिश्वास में विद्धियोगी और विद्याठियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता संभावित है और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दीन अनुकूल रहेगा मिथुन राश के राश स्वामी बुद्ध की यूती अवसूर्य के साथ कन्या राशी में बनी हुई है मानसिक दबाव खत्म होगा और धन लाव के इस्तिती बनी रहेगी ब्यावसाइक विकास में आपकी सकारात्मक पहल काइम रहेगी जिसका लाव ही आपको मिलता जाएगा विभागी सहयोग मिलता रहेगा और रुके हुए काम संपन होंगे संबंधित मामलों में यातरा या प्रवास की इस्तिती संभावित है पारिवारिक प्रेरणा आत्म विश्वास को बढ़ाने वाली होगी मगर कुछ कारियों में थोड़ा बिलंब और खर्च का संकेत मिलता है चंद्रमा के स्वयम के नक्षत्र में होने से अधिकतर कारे पूरे होंगे और साज्येदारी लाफदायक रहेगी संतान संबंधि दायित की पूर्ती होगी विद्याथियों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है आपके मेहनत की सार्थक्ता सिद्ध होगी करकराश के राश्य स्वामी चंद्रमा एकादस भाव में चल रहे हैं मानसिक दबाव और खर्च की प्रवृत्ती में सुधार होगा आए संबंधि मामलों में सहयोग मिलेगा और लाफ की स्थिती बनी रहेगी आपके प्रतिष्ठा में व्रिद्ध होगी और नेतित करने की छमता का विकास होगा पारिवारिक पिष्ट भूमी सुखद रहेगी मगर स्वास संबंधि जटिलताओं पर ध्यान रखना चाहिए आज का समय मानसिक, आर्थिक और सामाजिक रूप से लावधायक रहेगा हाला कि कारिच छेदर में जड़ विश्वास बना रहेगा जो की आपकी दक्षिता को बढ़ाने का काम करेगा आर्थिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा मगर बिवादित मामलों में साउधानी रखनी चाहिए संतान संबंधि चिंता में सुधार होगा, विद्याक्षियों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा, सफलता संभावित है सिंग रासी के राशी स्वामी सूर्य बुद्ध के साथ कन्या रासी पर चल रहे हैं और चंद्रमा आपके दसमें घर में चल रहे हैं कारेश्यत में सहयोग बना रहेगा और संबंधित मामलों में निवेश संभावित है ब्यावसाइक क्रिया सीलता में मदद मिलेगी और नई कार योजनाओं के बिस्तार में अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा रुके हुई आर्थे की योजनाओं फलिभूत होंगी मगर कुछ मामलों में आपकी सार्थक पहल कमजूर पड़ सकती है संतान संबंधी सहूलियतें बनी रहेंगी विद्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा अध्येन अध्यापन में सफलता की उमीद बनती है और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा कन्या राशी के राशी स्वामी बुद्ध सूर्य के साथ आपकी राशी पर ही हैं और ब्रिश राशी में चंद्रमा भागे भाव में चल रहे हैं आर्थिक मामलों में सहयोग बना रहेगा और भागे बस कुछ काम अच्छे होंगे नई कारियोजनाओं के लिए सरकारी सहयोग जारी है मगर कुछ मामलों में सावधानी अपेक्षित है मित्रवा सहयोगियों से भी आर्थिक लाव की उमीद बनती है साजेदारी के नए प्रस्ताव सामने आएंगे जिन्हें लागू करने में सफल रहेंगे बुद्ध का आपकी राशी पर चलना ब्यापारिक विस्थिरता का संतियत भी देता है मगर संतान संबंदी चिंता आज लगी रहेगी विद्याथियों को सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता संभावित है और वैवाहिक प्रयास पलिभूत होंगे तुला राशी के राशी स्वामी सुप्र बिहस्पति के साथ आपकी राशी पर ही बैठ है और चेंद्रमा आठ में घर में ब्रिस राशी में चल रहे हैं कारेषेद में रचनातमक पहल में कमी कांधेसा बनता है नीजी निवेश के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा मगर आपकी कार्वियोजनाएं बाधित हो सकती है विचारों का अंतरदंद मन में पैदा होना और अंचाही आत्राओं का संकेत भी मिलता है विवादित मामलों का निव्टारा आज के लिए उचित नहीं होगा नई कार्वियोजनाएं लाख दायक रहेंगी हाला कि सासन सताव अधिकारियों का सहीयोग बना रहेगा आठिक लाख मन मुताबिक मिलता जाएगा संतान संबंधी दायत की पूर्ती होगी और विद्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक से दोगा साथे स्वात संबंधी सावधानी रखें और वाहन सावधानी से चलाएं ब्रिश्चिक रास के राश स्वामी मंगल उच्च के होकर पराकरम भाव में केतु के साथ हैं और चंद्रमा उच्च के होकर साथ में घर में चल रहे हैं रुके हुए काम संपन होंगे और आत्मिश्वास में ब्रिध्धी होगी साजेदारी सफल रहेगी सरकारी कामकाज में सहयोग और प्रेरणा मिलती रहेगी चंद्रमा पर केतु की नमम द्रिष्टी पढ़ने से अनावस्यक गगरता, घबराट और व्यावारिक तोर पर गलत फाहमी के सिकार हो सकते हैं मगर कारे चमता और द्रिष्चा सकती में सुधार की प्रक्रिया जारी रहेगी और कारी ओजनाओं में आपके रचनात्म प्रयास आर्थक होंगे नीजी संबन्द प्रगाड होंगे और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा विद्याथियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा सिक्षा प्रत योगिता में प्रयास जारी रखें धनु रासी के राश स्वामिक गुरू तुला रासी में ग्याराहमे भाव में सुक्र के साथ हैं और चंद्रमा ब्रिष रासी में छठमे भाव में चल रहे हैं उर्जा अस्तर में कमी आत्मिश्वास और दिड़िच्छा सक्ती में गिरावट का अंदेशा बनता है मगर मन में नकारात्मक भावनाओं के साथ साथ एकांत प्रियता और सांत माहौल में रहने की प्रवरित्ती में विकास होगा हाला कि कार्योजनाई पूरुवत चलती रहेंगी और आठिक लाव की स्थिति मन मुताबिक बनी रहेगी हाला कि रचनात्मक प्रयासों में मदद मिलेगी साजेदारी लावधायक रहेगी विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा प्रयास सार्थक होंगे और वाहन सावधानी से चलाएं मकर राशी के राशी स्वामी स्थनी बारहमे भाव में बैठे हैं और चंद्रमा पांचमे भाव में चल रहे हैं कारिच्षित में उत्साह के साथ गती आएगी और संबंदीत मामलों में सहयोग मिलता रहेगा सरकारी भी भाग से लाभ है और अनकूलता बनी रहेगी नई कार योजनाओं में सासन सप्ता का सहयोग और अधिकारियों का सान्य दिशामिल होगा आर्थिक लाव की स्थिती सामान रहेगी मगर बुद्ध के सूरी के सार भागे भाव में होने से कुछ मामलों में रुकी हुई योजनाएं संपन्ध होंगी सरकारी सहयोग बना रहेगा और धनलाब संभावित है मगर स्वास समंधी सावधानिया रखनी चाहिए नीजी समंध प्रगाड होंगे विद्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा अधेन अध्यापन में अपने प्रयास जारी रखें और सामाजिक समारोह में शामिल होने का मौका मिलेगा कुम्भ राशि के राशि स्वामी सनी 11 भाव में बैठे हैं चंद्रमा चौथे भाव में ब्रिश रासी में चल रहे हैं स्वास संबंदी समस्याओं में कमी आएगी हाला कि नीजी सुख संपत्ती में ब्रिद्धी होगी और वैवाहिक मामलों में चल रहे हैं प्रयास सफल होंगे मगर कारेच छेत में उतार चड़ाव संभावित है पहले की चली आ रही योजनाव में रुकावट या वाद विवाद की संभावना भी बनती है मगर अभिकारियों का सही योग जारी रहेगा आर्थिक लाव के स्थिति मन मुताविक बनी रहेगी पारिवारिक दायत की पूर्ती होगी और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सही योगी रहेगा अध्यान अध्यापन में सफलता की संभावना बनती है प्रयास जारी रखें मीन राशी के राश स्वामी ब्रिहस्पती आठमे भाव में सुक्र के सार रेठे हैं और चंद्रमा तीसरे भाव में चल रहे हैं प्रयासों का दौर जारी रहेगा मगर दिड़ विश्वास और सार्थक पहल में कमी की संभावना बनती है हाला कि चंद्रमा उचिके हैं और पराकरम भाव में चल रहे हैं आपके थोड़े से प्रयास से रुकते हुए काम बन सकते हैं मगर सावधानी भी अपक्षित हैं योजनाओं की गती धीमी हो सकती है हाला कि आर्थिक लाव में सहयोग बना रहेगा और नई कार योजनाओं के लिए समय अनकूल है नीजी जिम्मेदारी बढ़ेगी और निवेश लावकारी रहेगा संतान संबंदी चिंताओं में कमी आएगी मगर सावधानी रखनी चाहिए विध्याथियों के लिए आज का दिन सामान है अध्यान अध्यापन में सहयोग जारी रहेगा और वयवाहिक मामले फलीबूत होंगे आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाय